राधे राधे साथियों, utkarsh की ऑनलाइन क्लासेज में आपका बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन, स्वागत। जैसे कि आपको विदित है, हम कारक प्रकरण का अध्ययन कर रहे हैं और उसके अंतर्गत, कारक प्रकरण के अंतर्गत मुख्यतः पंचमी विभक्ति और अपादान कारक को पढ़ रहे हैं। अब अपादान कारक में तो सबसे पहले तो एक बार बोलेंगे राधा रानी की जय। अपादान कारक में अब हमारा अगला सूत्र है और सूत्र का नाम है, सूत्र का नाम है जन कर्तो हो, जन कर्तो हो प्रकृति। सूत्र का नाम है जन कर्तो हो प्रकृति। जन कर्तो हो प्रकृति कहता है, यह कहता है कि उत्पन्न होने की क्रिया में जो मूल प्रकृति होती है, जहां से हम उत्पन्न हुए हैं, उसमें पंचमी विभक्ति होती है या उसे अपादान कारक भी कहा जाता है। मूल प्रकृति जैसे कि उत्पन्न होने की, उत्पन्न होने की क्रिया में जो मूल प्रकृति होती है उसे अपादान कहा जाता है। उत्पन्न होने की क्रिया में जो मूल प्रकृति होती है, मूल प्रकृति, इसको ध्यान करें। मूल प्रकृति का मतलब जहां से हम उत्पन्न हुए हैं, जैसे कि, जैसे कि ब्रह्मा से, बहुत अच्छा उदाहरण है, ब्रह्मा से प्रजा उत्पन्न होती है। ब्रह्मा से प्रजा उत्पन्न होती है तो ब्रह्मणः प्रजाः प्रजायन्ते, ब्रह्मणः प्रजाः प्रजायन्ते। अब प्रजा क्या हो गया? कर्ता। प्रजायन्ते, क्योंकि यह बहुवचन है तो जायते जायते जायन्ते, क्रिया भी कैसी होगी? बहुवचन। ब्रह्मणः, इसमें कौन सी विभक्ति होगी? पंचमी, और इसे कौन सा कारक कहेंगे? अपादान। मित्रों, जैसे ही वरिष्ठ अध्यापक और व्याख्याता की परीक्षा होती है, यह उदाहरण अधिकांशतः पूछा जाता है और प्रश्न आपके लिए आता है कि ब्रह्मणः प्रजाः प्रजायन्ते इत्यस्मिन् वाक्ये अपादान कारकः अस्ति, इस वाक्य में अपादान कारक है, कौन से शब्द में अपादान कारक है? तो कौन से में हुआ? ब्रह्मा में। कौन सी विभक्ति हुई? पंचमी, क्योंकि अपादान में पंचमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। अगला, कामात, कामात क्रोधो, कामात क्रोधो हविजायते, कामात क्रोधो हविजायते, कामात क्रोधो हविजायते, काम से क्रोध उत्पन्न होता है। क्रोध किससे उत्पन्न होता है? काम से। क्रोध को उत्पन्न करने का मूल कारण क्या था? काम। मूल प्रकृति का क्या थी? काम। तो यहाँ काम शब्द में भी कौन सी विभक्ति हुई? पंचमी। काम में भी कौन सी विभक्ति हुई? पंचमी। और कौन सा कारक हुआ? अपादान। कौन सा कारक हुआ? अपादान। बात क्लियर हुई विद्वानों? तो इधर इस शब्द में पंचमी विभक्ति और अपादान कारक, इधर काम शब्द में पंचमी विभक्ति और अपादान कारक हुआ। तो यह आपकी कौन सी विभक्ति थी? पंचमी। मुख्यतः एक नियम है जो आपको ध्यान करना है, वहां से प्रश्न आता है तो अधिकांशतः विद्यार्थी प्रश्न को क्या करते हैं? गलत कर देते हैं। जैसे कि नियम है, नियम है पृथक पृथक कॉमा विना कॉमा नाना। पृथक विना नाना कितने शब्द हो गए? तीन। मित्रों कितने हो गए? तीन। पृथक विना नाना, पृथक बिना, पृथक बिना नाना के योग में, पृथक बिना नाना के योग में द्वितीया, तृतीया और पंचमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है।
तो आपके लिए यदा कदा प्रश्न आ जाता है, बिना शब्दे विभक्ति ही भवति, बिना शब्द में विभक्ति होती है या बिना शब्द के योग में विभक्ति होती है। तो मित्रों आपको क्या बताना होगा? द्वितीया, तृतीया, पंचमी। और अधिकांश विद्यार्थियों के मन में एक ही बात रहती है, इसमें द्वितीया होगी, पंचमी होगी, तो आप प्रश्न को क्या कर देते हैं? गलत। प्रश्न आपका गलत हो जाता है। तो आपको यह ध्यान करना है कि पृथक, बिना, नाना इन तीनों शब्दों के योग में द्वितीया, तृतीया, पंचमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। जैसे जैसे यहां तीनों के योग में कौन सी विभक्ति होगी? द्वितीया, तृतीया और कौन सी विभक्ति? पंचमी। पृथक, बिना, नाना के योग में द्वितीया, तृतीया, पंचमी। जैसे रामम, रामेण, रामात वा पृथक विना नाना। रामम, रामेण, रामात वा पृथक बिना नाना। मित्रों रामम में कौन सी? द्वितीया। रामायण में कौन सी? तृतीया। रामात में पंचमी और शब्दों का योग पृथक विना नाना। इन शब्दों का क्या हो गया? योग। दूसरा, जलम बिना, जलम बिना जीवनम, जलम बिना जीवनम नास्ति, जलम बिना जीवनम नास्ति, जल के बिना हमारा जीवन नहीं है, जल बिना जीवन हमारा संभव नहीं है। तो यहाँ किसका योग हो गया? बिना। किसका योग हो गया? बिना। अब आपके लिए यह प्रश्न ऐसे भी आ सकता है, ऐसे आ सकता है जैसे उन्होंने दिया कि जलम बिना जीवनम नास्ति, यह है। अब विद्वान आपके लिए दे देगा इस तरह, जलम शब्दे विभक्ति ही अस्ति या रेखांकित शब्दे, रेखांकित शब्दे, रेखांकित शब्द में विभक्ति है, विभक्ति ही अस्ति, रेखांकित शब्द में विभक्ति है। प्रश्न ऐसे आ सकता है आपके लिए। अब आपके वहां प्रथमा, दूसरा, द्वितीया, अगला तृतीया और षष्ठी। तो यहां जलम शब्द में कौन सी विभक्ति प्रयोग की गई है? द्वितीया। जलम शब्द में कौन सी विभक्ति प्रयोग की गई है? द्वितीया। क्योंकि किसके योग के कारण? बिना के योग के कारण जलम शब्द में यहाँ बिना का योग है, इसलिए जलम शब्द में द्वितीया विभक्ति का प्रयोग किया गया है। जलम जले जलानी, जलम जले जलानी। मित्रों, <coughs> जलम में प्रथमा विभक्ति थी जलम जले जलानी, परंतु पृथक बिना नाना इन शब्दों के योग में द्वितीया, तृतीया, पंचमी विभक्ति का ही प्रयोग किया जाता है। जैसे प्रश्न इस तरह भी आ सकता है, पृथक बिना नाना योगे विभक्ति ही भवति। पृथक बिना नाना योगे विभक्ति ही भवति, पृथक बिना नाना के योग में विभक्ति होती है। मित्रों, अब द्वितीया, दूसरा आपका तृतीया, अगला पंचमी और चौथा ऑप्शन होगा आपके सर्वे। तो क्या जवाब दोगे? सर्वे। सर्वे माने क्या होता है? सभी। पर अधिकांशतः मित्र इसमें से देखेंगे द्वितीया लगाएं, तृतीया लगाएं, पंचमी लगाएं, परंतु आप ध्यान करें कि पृथक बिना नाना इन तीनों के योग में द्वितीया, तृतीया, पंचमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। इसलिए आपका उत्तर सर्वे और सर्वे माने क्या होता है, सभी हो जाएगा। तो आप समझ गए होंगे। इसी क्रम में अब अगला कारक और अगली विभक्ति, कारक का नाम है अधिकरण कारक। अधिकरण कारक और विभक्ति का नाम है सप्तमी विभक्ति। विभक्ति कौन सी हुई? सप्तमी विभक्ति। हम अधिकरण कारक और सप्तमी विभक्ति का अध्यापन कार्य करेंगे। सबसे पहले पहला सूत्र है आधारो अधिकरणम। आधारो अधिकरणम, आधारो अधिकरणम। तो आधारो अधिकरणम, क्रिया के आधार को अधिकरण कहा जाता है। तो यह अधिकरण संज्ञा विधायक सूत्र है। पहले तो बात, अधिकरण संज्ञा, अधिकरण संज्ञा विधायक सूत्र कौन सा हुआ? आधारो अधिकरण। एक बात आपको ध्यान करनी है, क्योंकि प्रश्न आ सकता है आपके लिए, अधिकरण संज्ञा विधायक सूत्रम अस्ति, तो कौन सा हुआ? आधारो अधिकरणम। और क्रिया के आधार को अधिकरण भी कहा जाता है। क्रिया के आधार को, क्रिया के आधार को अधिकरण कहा जाता है। क्रिया के आधार को अधिकरण कहा जाता है। क्रिया के आधार को क्या कहा जाता है? अधिकरण कहा जाता है। अब दूसरा सूत्र आपका सप्तम्य अधिकरणे, सप्तम्य अधिकरणे, सप्तम्य अधिकरणे। जब इसका संधि विच्छेद करेंगे तो यहां क्या हो जाएगा? सप्तमी, सप्तमी प्लस अधिकरण, यहाँ कौन सी संधि हो गई? यण संधि। कौन सी हो गई? यण संधि। सप्तमी प्लस अधिकरण, क्योंकि इधर क्या है विद्वानों? ई, और आगे स्वर है तो ई के स्थान पे क्या हो जाएगा? या, तो हो जाएगा सप्तम प्लस य और बराबर अधिकरण, और इसको जोड़ देंगे तो क्या बन जाएगा? सप्तम्य अधिकरण। सप्तम्य अधिकरण। कौन सी संधि हुई? यण संधि। और यण किसका भाग है? अच का, अच या स्वर। अब इधर इसे सप्तमी विभक्ति विधायक सूत्र माना जाता है। सप्तमी विभक्ति, सप्तमी विभक्ति विधायक सूत्र किसे माना जाता है? सप्तमी अधिकरण को। यदि प्रश्न आ गया सप्तमी विभक्ति विधायक सूत्रम अस्ति, तो आप क्या जवाब दोगे? सप्तम्य अधिकरण। सप्तमी विभक्ति का नाम किसने दिया था? क्योंकि अधिकरण में सप्तमी विभक्ति होती है, किसने बताया था? इस सूत्र ने बताया था कि अधिकरण में सप्तमी विभक्ति होती है। मित्रों, अधिकरण में अधिकरण में सप्तमी विभक्ति, सप्तमी विभक्ति अधिकरण में सप्तमी विभक्ति होती है। अधिकरण में सप्तमी विभक्ति होती है। यहां तक ये सामान्य जानकारी हुई हमारी। अब सबसे बहुत अच्छा प्रश्न मुश्त आ रहा है अधिकरण कारक के अंतर्गत के आधारः कतिविधा, आधार कितने प्रकार का होता है? आधार कितने प्रकार का होता है? आधारः कतिविधा, आधारः कतिविधा। तो यह हुआ आपका प्रश्न, और आधार कतिविधा जवाब देंगे त्रिविधा। कितने प्रकार का? तीन प्रकार का। त्रिविधा का मतलब आधार कितने प्रकार का होता है? तीन प्रकार का। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। विद्वानों प्रश्न आ जाता है कि आधार कितने प्रकार का होता है। यदि REET में यह प्रश्न आ गया, आरटेट में प्रश्न आ गया, बहुत से अभ्यर्थी बाहर निकल जाएंगे। प्रश्न बहुत अच्छा गंभीर प्रश्न है। आधार कतिविधा, आधार कितने प्रकार का होता है? तीन प्रकार का, या त्रिविधा भी कहा जाता है। सबसे पहले औपश्लेषिक। कौन सा आधार? औपश्लेषिक। दूसरा, दूसरा अभिव्यापक, अभिव्यापक। मित्रों, यहां औपश्लेषिक, वैशेषिक, अभिव्यापक और तीसरा आपका हुआ, तीसरा हुआ वैशिक, तीसरा आपका हुआ वैशिक। मित्रों, जैसे ही सेकंड और लेक्चरर की परीक्षा होती है, सेकंड और व्याख्याता की परीक्षा होती है, यहां से प्रश्न अधिकांश से पूछे जाते हैं। प्रश्न आते हैं इत्यस्मिन् अंतर्गते औपश्लेषिक आधारस्य उदाहरणमस्ति, इनमें से औपश्लेषिक उदाहरण का आधार का उदाहरण कौन सा है, या यह उदाहरण कैसा है, उदाहरण दे दिया और ऑप्शन में रख देंगे या कौन से आधार के अंतर्गत जाना जाता है। तो सबसे पहले आपको आना चाहिए कि औपश्लेषिक का मतलब क्या होता है, अभिव्यापक का मतलब क्या होता है। औपश्लेषिक का मतलब होता है अल्पकाल का संपर्क ही औपश्लेषिक कहलाता है, अल्पकाल का संबंध ही औपश्लेषिक कहलाता है। अभिव्यापक, अभिव्यापक माने होता है सभी जगह, सर्वत्र। जैसे अल्पकाल का संपर्क, अल्पकाल का संपर्क या संबंध, अल्पकाल का संपर्क या संबंध ही कौन सा आधार कहलाता है? औपश्लेषिक कहलाता है। जैसे, जैसे रामः, रामः वसयाने तिष्ठति, रामः बसयाने तिष्ठति, राम बस में बैठता है। अधिकरण में पे पर। विद्वानों, अब राम कितना बैठेगा? जहां तक उनका घर होगा, जहां तक उनको जाना होगा, एक घंटे, बीस मिनट, तीस मिनट, दो घंटे, कैसा संपर्क रहा? अल्पकाल का। राम उतर जाएगा, बस चली जाएगी। तो जहां अल्पकाल का संपर्क रहता है उसे औपश्लेषिक आधार भी कहा जाता है। और आपको जानकारी हो, विदित हो, तिष्ठति तिष्ठतः तिष्ठन्ति, अधि उपसर्ग से युक्त थी, अधितिष्ठति बना, क्योंकि वहां भी आधार था, इसलिए वहां कौन सी संज्ञा हुई? कर्म संज्ञा, क्योंकि वहां अधि उपसर्ग था, यहां उपसर्ग नहीं है, इसलिए तिष्ठति आधार में कौन सी विभक्ति हो गई? सप्तमी। और राम हमारा क्या है? कर्ता। राम हमारा क्या है? कर्ता। राम हमारा क्या है? कर्ता। और तिष्ठति क्या है? क्रिया। तिष्ठति क्या है? क्रिया। अब राम एक वचन है तो तिष्ठति एक वचन, तिष्ठति तिष्ठतः तिष्ठन्ति। अब बसयाने, बसयाने में कौन सी विभक्ति हुई? सप्तमी। और कारक कौन सा हुआ? अधिकरण। कौन सा कारक हुआ? अधिकरण। रमा, रमा भूमौ सेते, रमा भूमौ सेते, रमा भूमि पर सोती है। किस पर सो रही है? भूमि पर। अब ऐसा तो नहीं है कि 24 घंटे सोती रहे, 24 घंटे तो सोने का कोई कारण है नहीं, तो 6 घंटे, 7 घंटे, 8 घंटे, 5 घंटे जो नींद होगी तो अल्पकाल की रहा। तो इसलिए रमा यहाँ हमारा क्या हो गया? कर्ता। और भूमि हमारा क्या हो गया? अधिकरण। और अधिकरण में कौन सी विभक्ति? सप्तमी। और शेते हमारी कौन सी हो गई? क्रिया। सिंह धातु होने के कारण, और सिंह धातु कैसी है? आत्मनेपद की, क्योंकि ऐसी धातु जिसके नीचे अनुदात्त चिन्ह होगा और आ क ख ग घ आ की इत संज्ञा हुई हो, ऐसी धातुओं को आत्मनेपद की धातु कहा जाता है। जैसे सेव धातु, याच धातु, लव धातु, व्रत धातु, रुच धातु, सिंह धातु, एक ऐसी धातु है आत्मनेपद की धातु कहा जाता है। इसी क्रम में औपश्लेषिक और दूसरा वैशिक, वैशिक और वैशिक माने होता है, वैशिक माने होता है विषयक इच्छा। विषयक इच्छा, जैसे मुझे क्या करना है, कहाँ जाना है, क्या बनना है, विषयक इच्छा। ये मेरे विषय की इच्छा है, ये आपके विषय की इच्छा नहीं है। जैसे व्याकरणे, व्याकरणे इच्छा अस्ति, व्याकरण में क्या है? इच्छा है। व्याकरणे इच्छा अस्ति, व्याकरण में मेरी क्या है? इच्छा है।
अगला, पठने इच्छा अस्ति, पढ़ने में क्या है? पठने इच्छा अस्ति, पढ़ने में मेरी क्या है? इच्छा है। पठने इच्छा अस्ति, पढ़ने में मेरी क्या है? तो यहाँ व्याकरण में कौन सी विभक्ति हुई? सप्तमी। और पठना में कौन सी विभक्ति हुई? सप्तमी। तो इसलिए इस आधार को वैशिक आधार भी कहा जाता है। अब तीसरा आधार हुआ अभिव्यापक, औपश्लेषिक, वैशिक, और तीसरा हुआ अभिव्यापक। और अभिव्यापक माने क्या होता है? सर्वत्र। सर्वत्र का मतलब होता है सभी जगह, सर्वत्र या सभी जगह, सभी जगह। जैसे सर्विस मिन, सर्विस मिन आत्मा अस्ति, सर्विस मिन आत्मा अस्ति, सभी में क्या है? आत्मा है, सभी में आत्मा है, तो अभिव्यापक हुआ आधार का प्रकार। अभिव्यापक आधार का प्रकार हुआ सर्विस्मिन आत्मा अस्ति, सभी में क्या है? आत्मा। अब सबसे मोस्टली बात है, आत्मा यहाँ करता है, आत्मा यहाँ क्या है? कर्ता, और अस्ति हमारी यहाँ क्या है? क्रिया। और सर्विस्मिन यहाँ क्या है? सर्व शब्द, शब्द का, सर्व शब्द का पुल्लिंग, पुल्लिंग सप्तमी विभक्ति, सर्व शब्द का पुल्लिंग। अब मित्रों सबसे बड़ी मोस्टली बात आपको समझने के लिए यह है, प्रश्न यहां से एक आ रहा है, आत्मा शब्दे लिंगम अस्ति, आत्मा शब्द में कौन सा लिंग है? सर्व शब्द, सर्व शब्द में तो कौन सा लिंग हो गया? पुल्लिंग हो गया। तो आपको यहां से जान लेना चाहिए कि आत्मा में भी कौन सा लिंग होना चाहिए? पुल्लिंग। आत्मा शब्दे लिंगम अस्ति, आत्मा में कौन सा लिंग हो गया? पुल्लिंग। अधिकांश विद्यार्थियों के मन में भाव रहता है कि आत्मा का शब्द कैसा है? स्त्रीलिंग है। आत्मा स्त्रीलिंग नहीं है, क्योंकि नकारांत शब्दों में न अंत में आत्मा में मूल शब्द आत्मन होता है, राजा में मूल शब्द राजन होता है, या तो जो न अंत वाले शब्द होते हैं उनको पुल्लिंग में ही प्रयोग किया जाता है। जैसे आत्मा में मूल शब्द हो गया आत्मन, मूल शब्द हो गया क्या? आत्मन।
राजा में मूल शब्द क्या हो गया? राजन। मूल शब्द क्या हो गया? राजन। तो आपको यह ध्यान करना चाहिए कि ना इधर आत्मन में क्या है? ना। आत्मन में क्या है? ना। अंत में देखो इधर राजन में भी क्या है? ना। और मित्रों, विद्वानों, अगली वर्ष 2018 में प्रश्न भी REET में पूछा गया था कि राजा शब्दे मूल शब्द अस्ति, राजा शब्द में मूल शब्द है, तो राजा में मूल शब्द क्या है? राजन। कौन सा है? राजन। राजन शब्द से ही प्रथमा विभक्ति एक वचन में क्या बन जाता है? राजा, राजानौ, राजानः। इधर आत्मन शब्द से प्रथमा विभक्ति एक वचन में क्या बन जाता है? आत्मा, आत्मानौ, आत्मनः। तो इस तरह आपको यह ध्यान करना है। तो आत्मा शब्द में कौन सा लिंग हुआ? पुल्लिंग। राजा शब्द में भी कौन सा लिंग हुआ? पुल्लिंग। सर्विसमैन में कौन सा हुआ? सर्व शब्द का, सर्व शब्द का पुल्लिंग है, सप्तमी विभक्ति है, एक वचन है। सर्विसमैन सर्वयोः सर्वेषु, सर्विसमैन सर्वयोः सर्वेषु। इस तरह अगला उदाहरण अभिव्यापक का तिलेषु, तिलेषु तैलम अस्ति, तिलेषु तैलम अस्ति, तिलेषु तैलम अस्ति। तिलों में क्या है? तेल। सभी तिलों में क्या होता है? तिले। तिलेषु, क्योंकि सु यहाँ सप्तमी विभक्ति बहुवचन, सप्तमी विभक्ति क्या आ गया? बहुवचन। और तैलम कर्ता, अस्ति क्रिया, कर्ता के अनुसार ही क्या आ गई? क्रिया। अब प्रश्न किस तरह आता है आपके लिए आ गया, तिलेषु तैलम अस्ति आधारस्य प्रकारः अस्ति, आधार का प्रकार है। आपके लिए इस तरह सेकंड डेट और लेक्चरर में आ जाता है, तिलेषु तैलम अस्ति, तिलेषु तैलम अस्ति इत्यस्मिन् वाक्ये, इत्यस्मिन् वाक्ये, इस वाक्य में आधारस्य आधार का, आधारस्य प्रकारः अस्ति, आधार का प्रकार है। तिलेषु तैलम अस्ति, तिलों में क्या है? तेल, सभी तिलों में तेल है। ऑप्शन में आएंगे अभिव्यापक, दूसरा दूसरा वैशिक, तीसरा औपश्लेषिक, अगला सर्वे। अब देखेंगे तिलेषु तैलम अस्ति इत्यस्मिन् वाक्ये, इस वाक्य में आधारस्य प्रकारः अस्ति, आधार का प्रकार है। तो आपको विदित होना चाहिए, अभी मैं आपको बता चुका हूं। तो यहाँ कौन सा आधार है? अभिव्यापक। अभिव्यापक माने क्या होता है? सभी, क्योंकि सभी तिलों में क्या है? तेल है। ऐसे सेकंड ग्रेड और लेक्चरर में प्रश्न पूछे जाते हैं। अब आपका अगला सूत्र बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही महत्वपूर्ण है, जहां से कि हिंदी में अनुवाद, हिंदी को अनुवाद करने के लिए प्रश्न पूछा जाता है। भाई इसका संस्कृत में अनुवाद करो, इस तरह प्रश्न आता है। जैसे सूत्र का नाम है यतश्च, यतश्च निर्धारण, यतश्च निर्धारण। यह क्या कहता है? यह कहता है कि जाति, गुण, क्रिया, संज्ञा के द्वारा एक समुदाय से अलग करने पर उस समुदायवाची शब्द में षष्ठी और सप्तमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि आपको विदित हो, मैंने पढ़ाया भी है कि एक प्रत्यय होता है तमप प्रत्यय, जो कि तद्धित प्रत्यय के अंतर्गत गिना जाता है, और विद्वानों तद्धित प्रत्यय का प्रयोग शब्दों से किया जाता है। वहां भी मैंने आपको बताया था कि जहां अनेकों में से एक को अलग किया जाएगा वहां तमप प्रत्यय का प्रयोग होता है और इसके योग में षष्ठी और सप्तमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। उसी प्रकार यह है कि जाति, गुण, क्रिया, संज्ञा के द्वारा एक समुदाय से अलग होने पर उस समुदायवाची शब्द में षष्ठी और सप्तमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। जैसे जाति, गुण, क्रिया, संज्ञा। जाति, गुण, क्रिया, संज्ञा के द्वारा, जाति, गुण, क्रिया, संज्ञा के द्वारा एक समुदाय से, एक समुदाय से अलग होने पर, अलग होने पर उस समुदायवाची शब्द में, उस समुदाय में या उस समुदायवाची शब्द में, शब्द में षष्ठी और सप्तमी, षष्ठी और सप्तमी में विभक्ति होती है। देखो, जाति गुण क्रिया संज्ञा, जाति गुण क्रिया संज्ञा के द्वारा एक समुदाय से अलग होने पर उस समुदायवाची शब्द में, जहां से अलग हो रहे हैं उस समुदायवाची शब्द में कौन सी विभक्ति होगी? षष्ठी और सप्तमी विभक्ति होती है। कवियों में यह बहुत उदाहरण पूछा गया है और REET के लिए तो बहुत है। कवियों में कालिदास श्रेष्ठ हैं। कवियों में कालिदास श्रेष्ठ है। कवियों में कौन से कवि श्रेष्ठ हैं? कालिदास। कविषु, कविषु कालिदासः श्रेष्ठः या श्रेष्ठतमः अस्ति, क्योंकि तम प्रत्यय लगा सकते हैं। कवियों में कौन से कवि श्रेष्ठ हैं? कालिदास। तो कविषु में कौन सी विभक्ति हो गई? सप्तमी। बहुत कवियों में कालिदास श्रेष्ठ हैं, एक कवियों की जाति हो गई और उस जाति से अलग किया जा रहा है। कवियों की जाति से किसे अलग किया जा रहा है? कालिदास को। तो हमारा अभी मैंने आपको बताया कि जाति गुण क्रिया संज्ञा के द्वारा एक समुदाय से अलग करने पर उस समुदायवाची शब्द में ही होगी षष्ठी और सप्तमी। जैसे कि कवि एक समुदाय हो गया, वहां से कालिदास को अलग किया जा रहा है, अनेकों में से एक होगा, तम प्रत्यय भी होगा। तो यहां देखो मैंने तम प्रत्यय का भी प्रयोग आपके लिए कर दिया है। और यहाँ कविषु में कौन सी विभक्ति हो गई? सप्तमी। कविषु में कौन सी विभक्ति हो गई? सप्तमी। यहाँ श्रेष्ठतमः में कौन सा प्रत्यय हो गया? तमप प्रत्यय।
इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, कवि नाम, कवि नाम, अब ये उदाहरण दोनों षष्ठी और सप्तमी के माध्यम से, कवि नाम कविषु वा कालिदासः, कालिदासः श्रेष्ठतमः। कवि नाम कविषु वा कालिदासः श्रेष्ठतमः। कवियों में कौन से कवि श्रेष्ठ हैं? कालिदास। गवाम, गवाम गोसु वा, गवाम गोसु वा कृष्णा बहुक्षीरा, गवाम गोसु वा कृष्णा बहुक्षीरा। गायों में भी कौन सी गाय? काली गाय। तो गायों में भी कौन सी गाय? काली गाय बहुत अधिक दूध देती है, वो भी श्रेष्ठ मानी गई है, वो भी लाभकारी मानी गई है। तो यहाँ एक गायों का भी, गायों में भी कौन सी विभक्ति हो गई? यह गवाम में कौन सी? षष्ठी, और इधर गोसु में कौन सी? सप्तमी। इधर कवि नाम में भी कौन सी? षष्ठी, और इधर कविसु में भी कौन सी? सप्तमी। कविसु में भी कौन सी? क्योंकि जहां नाम नाम आम होगा वहां षष्ठी विभक्ति होगी बहुवचन, और जहां सु सु छु होगा वहां सप्तमी विभक्ति बहुवचन का प्रयोग किया जाता है। तो इस तरह यहां से प्रश्न इस तरह के बन जाते हैं। अब अगला सूत्र है साध्वा, साध्वा साधु प्रयोगे च, साध्वा साधु प्रयोगे च, साध्वा साधु प्रयोगे च, <clears throat> साधु एवं असाधु, साधु एवं असाधु शब्दों का प्रयोग किया जाएगा और जिसके प्रति साधु और असाधु होंगे उसमें षष्ठी और सप्तमी विभक्ति होती है। तो एक बार बोलेंगे, बोलो वृंदावन बिहारी लाल की जय, राधा रानी की जय। साधु एवं असाधु शब्दों का जहां प्रयोग होगा, साधु का मतलब क्या होता है? सज्जन। साधु माने क्या होता है? सज्जन। साधु माने हुआ सज्जन, और असाधु माने क्या होता है? दुर्जन। असाधु माने होता है दुर्जन। साधु, सज्जन, असाधु, दुर्जन शब्दों का प्रयोग होने पर जिसके प्रति, जिसके प्रति सज्जनता का व्यवहार होगा, जिसके प्रति दुर्जनता का व्यवहार होगा, वहां कौन सी विभक्ति होगी? वहां सप्तमी विभक्ति होती है। वहां सप्तमी विभक्ति होती है।
जिसके प्रति साधु सज्जन, और साधु का मतलब दुर्जन, और जिसके प्रति सज्जनता या जिसके प्रति दुर्जनता का व्यवहार होगा वहां सप्तमी विभक्ति होती है। जैसे कृष्णः कृष्णः मातरी साधु, कृष्ण माता के लिए कैसा है? साधु। किसका योग हुआ? साधु एवं असाधु शब्दों का योग होने का होने पर जिसके प्रति सज्जनता का व्यवहार, जिसके प्रति दुर्जनता का व्यवहार होगा, वहां कौन सी विभक्ति होगी? सप्तमी। जैसे यहां साधु शब्द का तो क्या हो गया? योग, और कृष्ण यह हमारा क्या हो गया? कर्ता। मातरी सप्तमी विभक्ति, अधिकरण कारक। तो कृष्ण माता के प्रति कैसा है? सज्जन है। जिसके प्रति, किसके प्रति? माता के प्रति। तो माता में कौन सी विभक्ति? सप्तमी। और कृष्ण, दूसरा उदाहरण, कृष्ण मातुले असाधु, कृष्ण मातुले असाधु, और कृष्ण मामा के प्रति, मातुल माने क्या होता है? मामा। किसका योग हो गया? असाधु शब्द का। असाधु शब्द का योग होने के तदुपरांत में मातुली शब्द में कौन सी विभक्ति? सप्तमी। और कृष्ण हमारे यहाँ क्या हो गई? कर्ता। और कृष्ण मातुले असाधु अस्ति, कृष्ण मामा के प्रति असाधु है। कहने का मतलब मामा के प्रति कैसा है? दुर्जन है, जिसके प्रति। तो यह आपका कौन सी विभक्ति थी? सप्तमी विभक्ति। और सप्तमी विभक्ति के तदुपरांत में एक नियम और है, और नियम है संबंध के रूप में जो प्रयोग किया जाता है। एक वाक्य है, राजा राजा डॉट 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 वस्त्रम ददाति, राजा वस्त्रम ददाति। मित्रों, यह आपके लिए REET में प्रश्न आ चुका है, इसलिए मुझे इसको बताना बहुत जरूरी है कि राजा वस्त्रम ददाति, क्योंकि संप्रदान कहते हैं दान रूपी कर्म के माध्यम से जिसको खुश किया जाता है उसे क्या कहा जाता है? संप्रदान। अब राजा वस्त्रों को देता है, रिक्त स्थान की पूर्ति करो।
रिक्त स्थान की क्या करो? पूर्ति करो। रजकाय, रजकस्य, रजकः और चौथा है रजकात। और रजक माने क्या होता है? धोबी। रजक माने होता है धोबी। रजक माने होता है धोबी। राजा धोबी को वस्त्रों को देता है। तो मित्रों, इसमें राजा का धोबी से क्या रहा? संबंध रहा। इसमें ऐसा नहीं कि राजा धोबी को वस्त्रों को दे दे, दान कर दिया, नहीं किया। तो मेरा मतलब यहाँ है कि दान के कर्म के द्वारा जिसको खुश किया जाता है उसे संप्रदान कहते हैं। वहां चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। तो रजक शब्द धोबी शब्द है, उसमें चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग नहीं किया जाएगा। यह तो राजा और धोबी के आपस में संपर्क है, संबंध है, वो उसको कपड़े धुलने के लिए देता है और उसके बदले में उसको धन दिया जाता है, मतलब पैसे दिए जाते हैं धुलाई के। तो यहाँ संपर्क या संबंध होने के कारण रजक शब्द में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग किया जाएगा। तो राजा क्या आएगा? रजकस्य वस्त्रम ददाति, राजा धोबी को वस्त्रों को देता है। यह इसका हिंदी में अनुवाद, धोबी को वस्त्रों को धुलने के लिए देता है। तो यहाँ हम क्या भर देंगे? राजा रजकस्य, राजा रजकस्य वस्त्रम ददाति, राजा धोबी को वस्त्रों को देता है। इस तरह के प्रश्न भी यदा कदा आपके लिए पूछ लिए जाते हैं। तो आपको यह आपका कौन सा प्रकरण था? कारक प्रकरण। मित्रों, कारक के अंतर्गत ही अनुवाद और अनुवाद में ही अशुद्धि संशोधन छिपा हुआ है। इसमें से मैंने पहले ही दिन भी बताया था आपको कि लगभग तीन से चार प्रश्न पूछे जाएंगे जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण माने जाते हैं। तो आपको ढंग से समझा दिया और कुछ प्रश्न और मैं बता देता हूं कि आपके लिए किस तरह पूछे जाते हैं। आप इधर ध्यान दें, प्रश्न आपके लिए आ जाते हैं, कारकाणि कति सन्ति, कारकाणि कति सन्ति, कारक कितने होते हैं? नंबर एक, पंच, षट, एकः, दो। कारक कितने होते हैं तो आपको पता ही है, कारक कितने होते हैं, छह। तो आपका यह उत्तर सही हो जाएगा, क्योंकि कर्ता कर्म च करणम च संप्रदानम तथैव च अपादानम अधिकरणम इत्याहु कारकाणि सटा। तो कारकाणि कति कारक कितने होते हैं, छह। विभक्तयः विभक्तयः कति सन्ति, विभक्ति कितनी होती है? विभक्तयः कति सन्ति, षट्, सप्त, पंच, दो। तो विभक्ति कितनी होती हैं? तो विभक्ति आपको पता है विभक्ति कितनी होती है, सात। विभक्ति कितनी होती है, सात। इस तरह प्रश्न आपके लिए कर लिए जाते हैं। विभक्तयः कति सन्ति, कारकाणि कति सन्ति। तदुपरांत में तदुपरांत में अगला प्रश्न, अपादाने अपादाने विभक्ति ही भवति। अपादान में विभक्ति होती है प्रथमा, सप्तमी, षष्ठी, पंचमी। तो अपादान में कौन सी विभक्ति होती है बताइए आप। अपादान में कौन सी विभक्ति होती है? तो अपादान में कौन सी होती है? पंचमी। आपका उत्तर कौन सा सही हो जाएगा? पंचमी। अपादान में पंचमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। अगला, अधिकरणे विभक्ति ही भवति। अधिकरण में विभक्ति होती है प्रथमा, पंचमी, तृतीया, सप्तमी। अधिकरण में कौन सी विभक्ति होती है? सप्तमी विभक्ति का अधिकरण में प्रयोग किया जाता है। तो उत्तर हमारा कौन सा सही हो जाएगा? सप्तमी। उत्तर हमारा कौन सा आ जाएगा? सप्तमी सही हो जाएगा।
हाँ, तो मित्रों यह आपके क्या थे, कारक प्रकरण था। और कारक प्रकरण का एक एक प्रश्न, अनुवाद के एक एक प्रश्न, शुद्धि संशोधन से संबंधित एक एक प्रश्न मैंने आपको ढंग से हल करा दिया है। अभ्यास की जरूरत है आपको, अभ्यास करते रहेंगे तो आपको सुनिश्चित ही सफलता मिलेगी। राधा रानी की कृपा से आपको सुनिश्चित सफलता मिलेगी, आपको राधा रानी भंडारा बढ़ेंगी। तो एक बार बोलेंगे, बोलो वृंदावन बिहारी लाल की जय। क्योंकि कहा गया है, हमें क्या काम दुनिया से, हमारा गोविंद प्यारा है, हमें क्या इस जमाने से, हमारा नंदलाल, हमारा घनश्याम, हमारा कनुआ प्यारा है। जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम, राधे राधे। बोलो वृंदावन बिहारी लाल की जय।
Click on the subscribe button to subscribe to our channel. Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
Download Utkarsh app from Google Play Store. Utkarsh app is one-stop solution for your competitive exam preparation with lots of unique and amazing features like create your own custom test, add YouTube videos in app library, add web reference link. For quick revision, make your own custom flashcards. For each chapter, you can give online test and analyze your performance. So download Utkarsh app now.